घटना है भगवान बुद्ध के जीवन से जुड़ी हुई। समझ लीजिएगा, जिसको सकारात्मकता के तत्व को समझना है बहुत सहजता से इससे समझ में आ जाएगा। तो भगवान बुद्ध का एक शिष्य था जिसका नाम था पूर्ण। उनके शिष्य का नाम था पूर्ण। तो पूर्ण अपने गुरु के पास गया, सदगुरु के पास, और जाकर कहने लगा कि भंते, आप बिहार में तो सभी जगह प्रेम और शांति का पाठ पढ़ा रहे हैं और लोगों को धर्म का पथ समझा रहे हैं, पर मेरी इच्छा है मैं अंग बंग कलिंग ऐसे क्षेत्रों में जहां हूं जहां पर आज तक कोई गया नहीं, जहां पर लोग कहते हैं वहां पर सब अनार्य ही अनार्य रहते हैं। ये सुनकर बुद्ध चौंक जाते हैं, क्या तुम उन क्षेत्रों में जाना चाहते हो? नहीं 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 नहीं, वो बाहर के परदेसी व्यक्ति को, संत को देखकर उस पर लाठी मारेंगे, पत्थर मारेंगे, तेरे साथ अनाचार करेंगे, तब क्या होगा? उसने कहा, भंते आप मुझे अपना इतना कच्चा शिष्य मत समझिए, मैंने अपने आप को मानसिक तौर पर पूरा तैयार कर लिया है और मैंने मान लिया है कि जब मैं वहां जाऊंगा तो मेरे लिए ऐसा ऐसा अमुक दुराचार हो सकता है। बोले ठीक है, अगर तुमने तय कर लिया है मेरे बच्चे तो मेरे आशीर्वाद तो तुम्हारे साथ हैं, लेकिन जाने से पहले मुझे केवल एक बात का जवाब दे दो कि अगर तुम वहां गए और वहां के लोगों ने तुम्हें गालियां दी तो तेरे मन में क्या होगा? उसने कहा, भंते सकारात्मकता समझिएगा, पॉजिटिविटी समझिएगा। उसने कहा, भंते आप और मुझसे पूछते हैं? अरे हकीकत तो ये है भंते कि मेरे मन में ये आएगा कि ये लोग कितने भले लोग हैं जो केवल गालियां ही दे रहे हैं, कम से कम थप्पड़ मुक्के तो नहीं मार रहे। अच्छा, तो तुझे गालियां देंगे तो तेरे मन में ऐसा हुआ कि थप्पड़ मुक्के तो नहीं मार रहे हैं, तुम ऐसा सोचोगे? बोले हाँ भंते मैं ऐसा सोचूंगा। बोले तब फिर मेरा अगला प्रश्न सोचो, अगर वो तुम्हें थप्पड़ मुक्का मारने पर उतारू हो जाएंगे तो तुम्हारे मन में क्या होगा? बोले भंते तब मेरे मन में होगा ये लोग कितने अच्छे लोग हैं जो केवल थप्पड़ मुक्का ही मार रहे हैं, कम से कम तलवार और कटार तो नहीं चला रहे। यह सुनना था कि बुद्ध भी अचंभित रह गए। उन्होंने पूछा कि अगर ऐसी बात है कि तुम्हारे मन में ये आएगा कि ये लोग तलवार और कटार तो नहीं चला रहे, तो फिर मेरा अंतिम प्रश्न है कि अगर बताओ कि वो लोग तुम पर तलवार ही चला देंगे, कटार तुम्हारे पेट में घोंप ही देंगे, तब तुम्हारे मन में क्या होगा? बोले तब भगवान मेरे मन में होगा, मेरे मन में होगा ये लोग कितने अच्छे लोग हैं जिन्होंने मुझे बुद्ध के पथ पर, सदधर्म के पथ को आगे बढ़ाने के लिए, शांति के पथ को आगे बढ़ाने के लिए इन्होंने मेरी कुर्बानी ली और मैं कुर्बान होने में काम आ पाया। मरते समय भी मेरे मन में यही होगा कि इन लोगों की कृपा है कि मैं भगवान का मार्ग आगे फैलाते फैलाते मेरी आहुति हुई। तब भगवान खड़े होते हैं और उस पूर्ण के कंधे पर हाथ रखकर, पीठ पर हाथ रखकर थापी देते हैं, आशीर्वाद देते हैं और दुआएं देकर के उसे रवाना करते हैं कि जिस व्यक्ति के भीतर इतनी अधिक सकारात्मकता होती है वही व्यक्ति सद्धर्म का प्रचार और प्रसार कर सकता है। जो व्यक्ति अपने भीतर इतनी पॉजिटिविटी रखता है वो व्यक्ति जहां जाएगा वहां पर शांति का विस्तार करेगा। वो व्यक्ति जहां जाएगा सद्धर्म की स्थापना करेगा। वो व्यक्ति जहां जाएगा मानवता को सुधारने का ही काम उसके द्वारा संपन्न हो पाएगा। यहां पर भी सकारात्मकता, वहां भी सकारात्मकता, वहां भी सकारात्मकता। जो व्यक्ति जीवन की अंतिम घड़ी और अंतिम सांस तक भी पॉजिटिविटी और सकारात्मकता को अपने साथ जोड़कर रखता है वो व्यक्ति कभी व्यग्र नहीं होता, उसके रिश्तों में कभी खटास नहीं आया करती है। उस व्यक्ति के जीवन में होने वाली बड़ी से बड़ी हानि भी उसे उद्वेलित और विचलित नहीं कर पाती है। ठीक है, अनेक बार होता है दो भाई झगड़ते हैं तो एक भाई कहता है भाई झगड़ मत, तुझे जितना चाहिए तू उतना ले जा, जो चाहिए सो ले जा, और चाहिए और ले जा, और चाहिए और ले जा, क्या फर्क पड़ेगा, मैं और उससे कम में चला लूँगा, पर मेरा भाई मुझसे रूठ कर जाए ये मुझे स्वीकार नहीं है। तो जहाँ सकारात्मकता होती है वहाँ आहुतियाँ दी जाती है, और जहाँ स्वार्थ होता है वहाँ केवल लूट खसोट ही लूट खसोट चलती है। इसीलिए हमें तीन सिद्धांत अपने जीवन के साथ जोड़ लेने चाहिए। इस जीवन को सुंदरता के साथ जीने के लिए, सुखपूर्वक जीने के लिए, माधुर्यपूर्वक जीने के लिए और निष्पाप निर्मल जीवन जीने के लिए हमें तीसरा सिद्धांत लागू कर लेना चाहिए, और वह है सजगता का सिद्धांत। लिव विद अवेयरनेस। अपने जीवन के हर कदम पर हर कार्य को जागरूकता पूर्वक कीजिए। जागरूकता पूर्वक जो भी व्यक्ति अपने काम को करेगा उस व्यक्ति के द्वारा गलती होना नामुमकिन हो जाएगा। अपने यहां कहा जाता है कि अगर आदमी को आगे बढ़ना है तो असंभव में से अ को काटो। असंभव में से क्या करो, कैंची लो, जरा लिखो असंभव, असंभव। हमने शब्द लिखा असंभव, अब क्या करो, काटो। असंभव में से अ को निकालकर बाहर निकालो और तब पता चलेगा कि जीवन में हर चीज, जगत में हर चीज संभव है। Possible, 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 not impossible, but I am possible. Impossible शब्द में खुद ये शक्ति समाई हुई है, ये प्रेरणा समाई हुई है, ये मोटिवेट करने की ये ताकत समाई हुई है कि इम्पॉसिबल शब्द कहता है I am possible. सब कुछ संभव है, पर ये असंभव में से अ हटाने का तरीका क्या है? तो मैं कहूँगा जागरूकता, सजगता, अलर्टनेस एंड अवेयरनेस। कि हमसे गलती होना नामुमकिन हो जाएगा अगर हम अवेयरनेस को साध लेंगे। पापा जी कब डांटते हैं, कोई बताएगा? जब हमसे गलती होती है। पापा जी कब डांटते हैं? जब हमसे गलती होती है। तो अगर हम जीवन जीने की वो कला आत्मसात कर लें जिससे हमसे गलती हो ही ना पाए, तो डांट भी नहीं पड़ेगी। डांट नहीं पड़ेगी तो हमें गुस्सा भी नहीं आएगा। डांट नहीं पड़ेगी तो पिताजी के प्रति वैर वैमनस्य भी पैदा नहीं होगा। गलती होनी नामुमकिन हो जाए, इसका सीधा सरल फंडा है और वो है सजगता, सजगता, सजगता। सावधानी हटी कि दुर्घटना घटी। और जब तक हम अपनी कार को सजगता से, जागरूकता से, सावधानी से चलाते रहेंगे, एक्सीडेंट होना नामुमकिन है। और जैसे ही सजगता छोड़ेंगे, अगली कार को तो छोड़ो, ट्रॉले को तो छोड़ो, सड़क पर पड़ा हुआ छोटा सा पत्थर भी हमारे मोटरसाइकिल को फिसला देगा। जहां जहां सजगता होती है वहां वहां गलती होनी नामुमकिन हो जाती है। जैसे अब अपन उदाहरण लेते हैं, एक महिला खाना बना रही है, रोटी सेक रही है। कई महिलाओं के हाथ में यहाँ पर डाम लग जाता है, जले हुए का निशान हो जाता है। अब जरा माताओं और बहनें बताओ कि ये जले हुए का निशान कब होता है? हैं? हाँ हाँ बिल्कुल, एक ने कहा ध्यान चूक हो गई, ध्यान चूक हो गई यानी लापरवाही हो गई। लापरवाही हो गई अर्थात हमने वहां पर सजगता नहीं रखी, इसलिए हाथ हमारा जल गया। अब जरा सोचो, सब्जी कभी अच्छी बनती है और कभी खराब बनती है, क्यों?
हैं? वो कहते हैं मन में एक विचार कुछ कुछ चलते रहते हैं, इधर खाना कुछ कुछ बनता रहता है और खाना फिर कुछ का कुछ और हो जाता है, कुछ का कुछ और बन जाता है। मैं कहूँगा सजगता पूर्वक खाना बनाओगे, आपके खाने में कभी कमी रह ही नहीं सकती। जीवन के कदम कदम पर सजगता की जरूरत है। ये तो बहुत अद्भुत शब्द है ये सजगता। इस सिद्धांत के बगैर हर आदमी जीवन में क्रोधित भी होगा और किसी और के क्रोध का सामना भी करता रहेगा। इसलिए मैं सबको एक बात की प्रेरणा देता हूं, अपने सभी साधकों को, सभी शिष्यों को, सभी भाइयों को, सभी श्रावकों को, कि हर बात में, हर काम करते समय कदम कदम पर ध्यान रखो, और वो है सजगता, सजगता, सजगता। जागरूकता रखोगे। जैसे मान लीजिए सब्जी बनी, डाल रहे हैं कुछ का कुछ, नहीं भाई सजगता रखो। बन गया, बनने के बाद नीचे उतर गया, चौथाई चम्मच लो, उसका स्वाद चखो और चख करके देखो कि इसमें किस चीज़ की कमी है, क्या हटाना है। ये नहीं कि मिर्ची ज़्यादा नहीं पड़ सकती है, ऐसा नहीं है कि नमक डबल नहीं पड़ सकता है भूल से, पर करेक्शन तो उसका किया जा सकता है ना। अब जैसे मान लीजिए कि नमक ज़्यादा पड़ गया तो क्या समाधान करेंगे, कौन बताएगा? हाँ, जैसे देखो समाधान, हालांकि गजब की बात यह है, ये समाधान बताना चाहिए था महिलाओं को, माता और बहनों को, पर यह समाधान बताया है उत्तम श्रेणी के श्रावकों ने। अच्छा, वो कहते हैं ये आपके प्रवचन का प्रभाव है कि हम लोग इस लायक हो गए हैं, क्या आप करना और क्या नहीं करना। ऐसा नहीं कि गलती नहीं हो सकती है, पर गलती को ठीक करने का तरीका है सजगता। एक होता है हमने सब्जी बनाई, रख दी और लाके सीधी परोस दी, तो आदमी आठ घंटा दस घंटा ऑफिस में मेहनत करके आया और उसको आते ही खारी सब्जी खाने को मिले तो भेजा तो फिर उतने दिल होगा, तो फिर क्या करो ना। मैं कहूँगा सब्जी बनाओ तो सजगतापूर्वक। अब भाई नमक ज़्यादा पड़ गया तो क्या करो, या तो एक घूंट पानी और मिला दो, थोड़ा झोल बढ़ गया, या थोड़ा दही का तत्व डाल दो, दही फीका होता है और सब्जी में दही की खटास आ जाती है, दही का जायका बढ़ गया, सब्जी स्वादिष्ट हो गई। सौ तरीके होते हैं किसी भी चीज़ को ठीक करने के लिए, पर ठीक तो तभी होगा ना जब सजगता को अपनाएंगे। अभी दो दिन पहले मैंने देखा कि एक ने दूसरे को ओड़बा दिया कि भाई खाने वाले तीन लोग थे और दस लोगों का खाना बन गया। तो ये ओड़बा क्यों मिला? क्योंकि हमने सजगता नहीं रखी। अगर हम सजगता रखें कि भाई तीन लोग हैं तो चार लोगों का खाना बनाओ, तो ओड़बा हमें तभी मिलता है जब हम अपनी सजगता को भूल जाते हैं, विसरा देते हैं। ये जीवन जीने के व्यवहारिक पहलू के साथ भी जोड़ने की जरूरत है कि हम अपने हर काम के साथ सजगता रखें। बाल संवारिए, आईना क्यों बनाया गया है? आईना हमें रीचेक करना बताता है कि भाई देख लो, तुमने तो यूं कर लिया, पर हो सकता है इधर से अभी भी ठीक नहीं हुआ होगा। तो रीचेक करने का प्रेरक तत्व है हमारा दर्पण। तो सजगता इसी के लिए होती है। कदम कदम पर कार चलाओ सजगता पूर्वक, सेविंग करो सजगता पूर्वक। सेविंग करते समय अगर सजगता न रखी तो, तो, तो क्या होगा? कट लग जाएगा। खाना बनाते समय सजगता न रखी तो हाथ में डाम लग जाएगा। कुल मिलाकर जीवन को सुखमय बनाने का, शांतिमय बनाने का एक पहलू है और वो है सजगता, जागरूकता, अवेयरनेस। कितने लोग हैं जिनके गाल में कभी खाना खाते समय दांत के बीच में गाल आया होगा? तो गाल तभी आता है, इधर अपन खाते रहते, उधर अपन बातें करते रहते, तो ध्यान हमारा चूक गया, सजगता हमारी खंडित हो गई। तो सजगता के खंडित होते ही कट लग गया। तो ध्यान चूक होती है कब कब? तब तब जब हम अपनी सजगता को भूल जाते हैं। हाँ, बिल्कुल सही बात है, सावधानी हटी कि दुर्घटना घटी। मैं ये बताना चाहूँगा कि अभी जो पिछले जिन तीन सिद्धांतों पर चर्चा की है वो जीवन के लिए वरदान है। सहजता का सिद्धांत, सकारात्मकता का सिद्धांत और सजगता का सिद्धांत। और ये तीनों अगर हमने जोड़ लिए तो अपन ये समझिए कि अपना हर दिन आध्यात्मिक जीवन है। आपका खाना बनाना भी आपके लिए अध्यात्म का एक अभ्यास है, वो भी एक अध्यात्म का अभ्यास है। यहां पर हर व्यक्ति को यह सीखने की जरूरत है कि अगर हम हमारा काम पूरी सजगता पूर्वक कर रहे हैं तो यह अपने आप में एक उत्तम आध्यात्मिक अभ्यास है। एक बहुत अच्छी ध्यान पद्धति है जिसका नाम है विपश्यना। विपश्यना का अर्थ होता है विशेष रूप से देखना। तो विपश्यना जो कहती है कि विशेष रूप से देखना, वहां पर एक ध्यान का अभ्यास करवाया जाता है। व्यक्ति को एक गिलास पानी पकड़वाया जाता है और कहा जाता है कि तुम्हें अब इसे आधे घंटे में पीना है। अपन कितनी देर में पिएंगे? एक मिनट में। अब साधना क्या करवाई जा रही है? उसी एक गिलास पानी को उसे तीस मिनट में पीना है। अब वो गिलास पकड़ो, अब क्या करना है? विपश्यना, विशेष रूप से देखते हुए अब तुम्हें जलपान ग्रहण करना है। तो ज्यों-ज्यों हम एक गिलास ली, अब हम उस पर मेडिटेशन, उसकी विपश्यना, उस पर ध्यान करते हुए अगर हम पानी पी रहे हैं तो क्या होगा? अब हम जल तत्व पर ध्यान कर रहे हैं और जल तत्व पर जब हम ध्यान करें वो पानी हमारे करीब आ रहा है। अब हमें उसकी शीतलता का भी एहसास होने लगा है, हमारे गले में जो प्यास है उसका भी एहसास होने लगा है, हमें अपने भीतर प्यास के कारण जो उद्वेलन हो रहा है वो भी हमें अनुभव होने लगा है। अब हमें हमारे गले में रहने वाली उष्णता का भी एहसास होने लगा है। अब हम धीरे से उस गिलास को अपने होंठ से लगाते हैं, जल तत्व के संपर्क में आते हैं और धीरे से एक घूंट अपने हलक में उतारते हैं। और ये एक विपश्यना हो रही है, विशेष रूप से देखते हुए, अनुभव करते हुए, उससे होने वाली संवेदनाओं पर अपनी आत्म जागृति साधते हुए हम वो जल ग्रहण कर रहे हैं। वो आधे घंटा तक जो जल ग्रहण किया जा रहा है वो अपने आप में एक उत्तम मेडिटेशन है, आध्यात्मिक अभ्यास है। जल पीना भी एक आध्यात्मिक अभ्यास है। इसे कहा जाता है विपश्यना चंक्रमण। अर्थात जब कोई व्यक्ति चलता है पर सजगता पूर्वक अगर चलना शुरू कर दे तो वही चलना उसके लिए एक आध्यात्मिक अभ्यास बन जाता है। चंक्रमण यानी चलना, विपश्यना यानी सजगता पूर्वक देखते हुए चलना, इसका नाम हो गया विपश्यना चंक्रमण। चलते हुए ध्यान करना, चल रहे हैं, कदम उठ रहा है, इसमें बहुत बड़ा तत्वबोध हो सकता है, इसमें बहुत बड़ा सत्यबोध हो सकता है। हम चल रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, हम अपने शरीर को समझ रहे हैं, शरीर की प्रकृति को समझ रहे हैं, हम समझ रहे हैं क्या है इसमें धर्मास्तिकाय, क्या है अधर्मास्तिकाय। हम समझ रहे हैं हमारे शरीर में ऐसे वो कौन से तत्व हैं जिनके कारण हमारा शरीर गति भी कर रहा है और स्थिरता भी ले रहा है। हम चलते हुए ये भी समझ रहे हैं कि मेरा एक कदम आगे उठा, दूसरा कदम आगे उठा, मेरा ध्यान मेरे कदमों पर है और कदमों पर चलते चलते मेरी आत्मा जागृत हो रही है, मैं अंदर से सचेतन हो रहा हूं, अंदर से मेरी अवेयरनेस, सचेतनता मेरी जागृत होती चली जा रही है। कभी-कभी पूर्णिमा के दिन अपने घर की छत पर जाया करो और वहां पर ये चंक्रमण किया करो, सजगता पूर्वक चलना।
अद्भुत परिणाम आएंगे, अद्भुत आनंद आएगा। जो परिणाम मेडिटेशन की बैठकों से नहीं आ पाता है, वो परिणाम उस संक्रमण में, उस चलने में, उस सजगता पूर्वक चलने से आ जाएगा। आदरणीय मानधना जी ने कहा कि जब मैं सुबह मॉर्निंग वॉक के लिए जाता हूँ तो रास्ते में मकोड़े आते हैं, मंदिर की तरफ से निकलता हूँ, पीपल के पेड़ की तरफ से निकलता हूँ तो वहाँ काफ़ी मात्रा में मकोड़े दिखते हैं, और जब मैं उधर से गुजरता हूँ तो 99% मैं बचा करके चलता हूँ, कभी पंजा ऊपर कभी एड़ी पर, और यूं करके वहाँ से गुजरता हूँ, पर 1% की फिर भी संभावना रहती है कि मेरे पाँव के नीचे कोई आ गया हो। पर आपने खुद ने ही उसका दूसरा समाधान ये निकाल कर दे दिया। मेरे मन में आता है कि मैं इसकी बजाय ये 1% भी जो मेरे पाँव से मरने की संभावना रहती है उसकी बजाय मैं अपना रास्ता बदल लूँ। ये हो गया ना बहुत बड़ा समाधान। ये सजगता का परिणाम है। आपके भीतर ये जो सजगता घटित हुई, उसी सजगता ने आपके हृदय में करुणा को जन्म दिया। उस सजगता ने ही अहिंसा को आपके भीतर जन्म दिया। यही तो है अहिंसा को प्रैक्टिकल तरीके से जीना कि मैं जब चल रहा हूं तो मैं इस तरीके से चलूं कि मेरे द्वारा किसी की भी जीव की हिंसा ना हो जाए। भाई भोजन करो तो भोजन में ही विवेक रखो, सड़क पर चलो तो सड़क में ये विवेक रखो, और व्यापार करो तो व्यापार में ये विवेक रखो कि मेरी वजह से किसी भी तरह की हिंसा नहीं होनी चाहिए। ये बहुत उत्तम बात है। ये यही धर्म है। जो व्यक्ति सजगता पूर्वक अपना कार्य करता है उस व्यक्ति को पाप कर्म का प्रगाढ़ अनुबंध नहीं होता। तो मानधना जी कह रहे हैं कि उस समय अगर कोई कीड़ा आ गया तो मन में पीड़ा भी होती है और प्रायश्चित भी होता है। भाई बता दूं, जन्मजात रूप में आप माहेश्वरी कुल में पैदा हुए, पर जिस समय आपके भीतर ये सजगता और करुणा आ गई, ये प्रायश्चित आ गया कि आज मेरे पांव से कीड़ा मर गया, इसी का नाम जैनत्व है। इसलिए व्यक्ति के लिए ये जरूरी नहीं है कि व्यक्ति जैन बने या ना बने, पर इंसान के लिए अहिंसक बनना ज्यादा जरूरी है, करुणा का जन्म लेना ज्यादा जरूरी है। केवल मोटे मोटे ठप्पे लगाने से कुछ नहीं होता, बल्कि हमारी इस दृष्टि में, हमारे इस अंतर्मन में, हमारे इस अंतर हृदय में करुणा होना, अहिंसा होना, मेरे द्वारा कभी किसी जीव की हिंसा न हो जाए, यही तो है सजगता। तो क्या करो, अहिंसा का पालन करने के लिए भी सजगता जरूरी है। कैसे? चलते समय सजगता रखिए कि मेरे द्वारा किसी जीव की हिंसा नहीं होनी चाहिए। हो सकता है कि जब आप बाइक से राजमार्ग पर चल रहे हो, हो सकता है तब आपके लिए कोई कीड़ा मर रहा है कि उसको बचाना आपके लिए संभव हो या ना हो, पर घर से जब सड़क पर लाने के लिए आप अपनी बाइक को गैरेज से लेकर सड़क तक ला रहे हैं, वहां तक कोई कीड़ा ना मरे, ये सजगता रखना तो आपके लिए पॉसिबल जरूर है। तो चलते समय सजगता रखो। जब हम पैदल चल रहे हों तो हमारी दृष्टि साढ़े तीन से पाँच फुट की दूरी तक ही रहनी चाहिए, ताकि हमारा पैदल चलना हमारे लिए अहिंसा का पालन हो सके। मैं कहता हूं पैदल चलना भी एक आध्यात्मिक अभ्यास है। कोई ये ना समझे कि रोज प्रतिक्रमण करना ही एक आध्यात्मिक अभ्यास है, कि मंदिर जाना ही एक आध्यात्मिक अभ्यास है। अगर हम सड़क पर चल रहे हैं सजगता पूर्वक तो ये भी एक आध्यात्मिक अभ्यास है। विनोबा भावे कहा करते थे ना, जब झाड़ू लगाते और लोग पूछते क्या करते हो, बोले माला जप रहा हूं। तो बोले माला जप रहे हो और चला तो झाड़ू रहे हो? बोले जितनी बार झाड़ू चलाता हूं उतनी बार अपना प्रभु सुमिरन मन में कर लेता हूं, तो मुझे तो लगता है माला जप रहा हूं, झाड़ू बाहर निकल रहा है, अंदर में माला चल रही है। अगर हम सजगता पूर्वक चलेंगे तो वो भी एक आध्यात्मिक अभ्यास का चरण बन जाएगा। तो चलो साढ़े तीन से पाँच फुट की दृष्टि ध्यान में रखते हुए चलो, यानी वहां तक ध्यान रखते हुए चलो जहां तक हमारी दृष्टि जीव जंतुओं को बचाने में सक्षम है, वहां तक अपनी दृष्टि रखो। अगर आपको लगता है नहीं मेरी दृष्टि तेज है और मैं दस फुट तक के भी पंद्रह फुट तक के भी जीवों का हलन चलन देख सकता हूं, तो आप पंद्रह फुट तक का भी रख सकते हैं। अपन लोग मोटरसाइकिल चलाते हैं, कार चलाते हैं, उसकी लाइट कितने तक जाती है, कितने किलोमीटर तक जाती है? हैं? जिस गाड़ी में जितना पावर होगा, पर वो पावर जाता कितनी दूर है? वो जाता तो केवल तीन सौ फुट तक या तीन सौ मीटर तक जाता होगा, पर कार वाला अगर उस कार को सावधानी से चलाए तो वो तीस, तीन सौ मीटर तक नहीं जा रहा है, वो हजारों किलोमीटर तक वो उजाला पहुंच रहा है। जो जो कार आगे बढ़ती है त्यों त्यों वो उजाला आगे बढ़ता चला जाता है। सजगता पूर्वक अगर वो कार चलाएगा, उसके द्वारा कभी भी किसी पंचेंद्रिय जीव की हत्या नहीं हो पाएगी। जैसे मान लीजिए कि कोई व्यक्ति जाकर के कहीं बैठ रहा है और बोले मेडिटेशन करो, मेरा दिमाग तो घूम रहा है, भटक रहा है। मैं कहता हूँ तो छोड़, तेरे से अगर ध्यान नहीं किया जाता छोड़ ध्यान को, तू तो केवल सत्संग में आ जा। एक घंटा, एक घंटे में अगर तूने पौन घंटा भी सुन लिया और ध्यानपूर्वक सुन लिया, सजगतापूर्वक सुन लिया, तो सजगतापूर्वक सुनना भी ध्यान ही है। अच्छा बताइए, अपन लोग यहाँ पर सत्संग कर रहे हैं, पर देश और दुनिया में अलग-अलग चैनलों तक यहाँ से प्रवचन पहुँच रहा है, और जो लोग जहाँ बैठे अपने घर में सुन रहे हैं, अगर वो ध्यानपूर्वक सुन रहे हैं तो उनका प्रवचन सुनना भी एक मेडिटेशन है, एक आध्यात्मिक अभ्यास है। अध्यात्म को जीना बहुत सरल है, बस केवल सजगता को साथ में लागू करने की जरूरत है। तो इसलिए कहते हैं सजगता पूर्वक चलो।
सजगता पूर्वक बोलो। जब बोलो तो होंठ इस तरह खोलो कि अगले का हृदय खिल उठे। ऐसा बोला हुआ भी क्या काम का जो अगले के हृदय पर कटार चलाने का काम कर दे। तुम तो बोल के राजी हो रहे हो और अगले का दिल दुख रहा है, अगले के आंख में आंसू आ रहे हैं। हो गया भाई, ये आज का पाप लग गया कि अगले के आंख में हमारे द्वारा आंसू आ गए। तो क्या करना पड़ेगा? हमें ज्ञानी जनों ने समझाया है, सत्यम ब्रूयात प्रियम ब्रूयात न ब्रूयात सत्यम अप्रियम। वो कहते हैं सत्यम ब्रूयात प्रियम ब्रूयात, सत्य बोलो लेकिन प्रिय बोलो। न ब्रूयात सत्यम अप्रियम, भले वो सत्य भी क्यों ना हो, पर अगर वो अप्रिय लग रहा है तो मत बोलो। अगर वो लग रहा है कि वो अप्रिय लग सकता है तो क्या करो, फिर मत बोलो भाई, ठीक है, वो मेरे बोला हुआ अगले के नेगेटिव असर आ रहा है। तो सबसे मीठी चुप मौन को महाधर्म और महाव्रत इसीलिए कहा गया है ताकि उस समय में व्यक्ति अपने आप को शांत रख सके। तो सजगता पूर्वक चलो, सजगता पूर्वक बोलो। धर्मशास्त्रों में एक शब्द आता है अपरुषवाई, कठोर वचन मत बोलो। कठोर का मतलब क्या होता है? पापा ठोकते हैं ना कठोर, मास्टर जी ठोकते हैं कठोर। तो जैसे मास्टर जी ठोकते हैं कठोर और अंदर तक हम हिल जाते हैं, तो जब हम वचन जो बोलते हैं वो भी तो उतने ही कठोर हो रहे हैं। दिल पर थप्पड़ मारोगे, तीन दिन बीत जाएंगे, तीन दिन में भी उसका दर्द अंदर से हट नहीं पाएगा। इसलिए कहते हैं बोलो तो होठ इस तरह खोलो कि अगले का हृदय है खिल उठे, गुलाब की कली की तरह, फूल की तरह अगले का दिल खिल जाना चाहिए। बस यही है बोलने की कला और यही है सजगता पूर्वक बोलना। सजगता पूर्वक बोलेंगे तो ऐसी भाषा फिर बोली नहीं जाएगी। जैसे मान लीजिए कि अगला आ रहा है और कह रहा है मुझे आपसे ये कहना है, ये शिकायत है, ऐसा बोलता जा, तू तेरे चुपचाप रहे, सुनता जा। तू जब भी बोले तो ऐसा बोलना कि अगले के दिल में ठंडक आ जाए। तू भी वापस भड़क के बोल उठा तो भाई वो तो जल ही रहा था, तुमने और उसमें घी डालने का काम कर दिया, तो जल रहा था। तो वो तरीका तुम्हें ढूंढना पड़ेगा कि मैं किस तरीके से वापस अपने शब्द बोलूं कि अगले के अंदर जो जलन लगी हुई, जो आग लगी हुई है, वो ठंडी हो सके। ज्ञानी भगवंत हमसे ये भी कहते हैं, खाना खाओ तो भी सजगता पूर्वक। जो सजगता पूर्वक खाना खाते हैं वो नॉनवेज भी नहीं खाते, वो दिन भर भी नहीं खाते, वो गरिष्ठ भोजन भी नहीं खाते क्योंकि वो सजगता पूर्वक खाते हैं। सजगतापूर्वक बोलने वाले लोग ध्यान रखते हैं, इष्ट, शिष्ट और मिष्ट। मेरी भाषा में तीन गुण जरूर होने चाहिए। कौन कौन से? इष्ट, नंबर दो शिष्ट, नंबर तीन मिष्ट। अभी दो दिन पहले ही आपने कहा था कि कि जो विशिष्ट होते हैं वही शिष्ट बोलते हैं। मुझे उस समय लगा ये बात ऐसे भी तो हो सकती है कि जो विशिष्ट होते हैं वो शिष्ट बोलते हैं, इसकी बजाय यूं भी तो कहा जा सकता है कि जो शिष्ट होते हैं वही विशिष्ट बनते हैं। जो शिष्ट होते हैं वही विशिष्ट बनते हैं कि जो अपनी भाषा को इस तरीके से बोले वही उसकी विशेषता बन जाए। तो बस चलो तो सजगतापूर्वक, बोलो तो सजगतापूर्वक, खाओ तो सजगतापूर्वक, कहीं सामान रखो तो सजगतापूर्वक। कभी अतीत में भगवान महावीर से एक लाइन पूछी गई थी कि भगवान हम लोग सब घर गृहस्थी में जीते हैं, आप कहते हैं व्यक्ति निर्मल निष्पाप जीवन जिए, पर भगवान कैसे संभव है कि व्यक्ति घर गृहस्थी में जीता है और निष्पाप और निर्मल जीवन का मालिक बने? तीर्थंकर महावीर के सामने प्रश्न खड़ा किया जाता है, कहम चरे कहम चिट्ठे, कहम आसे कहम सये कहम भुंजन तो भासन तो पावम कम्मम न बंधई। पावम कम्मम न बंधई यानी पाप कर्म का बंध न हो। प्रभु हमें वो तरीका बताइए कि पाप कर्म का बंध न हो। तो बोले कहम चले कैसे चले, कहम सये कैसे सोए, कहम भुंजन तो भासन तो हम कैसे भोजन करें और कैसे बोलें कि हमें पाप कर्म का बंधन न हो। तब उसका समाधान देते हुए तीर्थंकर महावीर कहते हैं जयम चरे जयम चिट्ठे। जयम यानी जतन से, जतन यानी सजगता पूर्वक। जयम चरे जयम चिट्ठे जयम आसे जयम सये जयम भुंजन तो भासन तो पावम कम्मम न बंदई। उस आदमी को पाप कर्म का बंध नहीं होता जो सजगता पूर्वक चलता है, सजगता पूर्वक बोलता है, जो सजगता पूर्वक सोता है और सजगता पूर्वक खाता और बोलता है, उस व्यक्ति को पाप कर्म का बंध नहीं होता है। यही है निष्पाप जीवन जीने का मेरुदंड, यही है निष्पाप निर्मल जीवन जीने का अहिंसात्मक अस्त्र कि जिसके जरिए हम निष्पाप जीवन जीने का तरीका अपना सकते हैं। तो आज से अपने हर काम को सजगता से करो। आपको ध्यान होगा कि जब आप लोग मंदिर जी में जाते हैं, पूजा करनी शुरू करते हैं, अभिषेक, उससे पहले क्या करते हैं? अभिषेक से पहले क्या करते हैं? चलिए कौन बताएगा? हाँ, बोहरा जी ने कहा कि जब हम मंदिर जी में जाकर पूजा करते हैं तो प्रभु जी की प्रतिमा पर क्या करते हैं सबसे पहले? मोर पंखी, उसके जो पंख बड़े सुकोमल होते हैं, उस सुकोमल पंख से पूरी मूर्ति का प्रतिलेखन करते हैं। सजगता को जीने का यह भी एक शब्द है, प्रतिलेखन। प्रतिलेखन यानी प्रमार्जन करना। प्रमार्जन करना अर्थात उस पर कोई भी सूक्ष्म जीवाणु बैठा हुआ है तो पहले उसे हटा दो, तो मोर पंख से उस पर यूं यूं चलाते हैं और फिर अगर कोई जीवाणु बैठा था तो अपने आप ही हट गया, उड़ गया, निकल गया और वो स्थान बिल्कुल जीवाणु रहित बन जाता है। हम लोग जो मुनिजन, गुरुजन, आचार्यजन होते हैं उनके पास ये रहता है रजोहरण। इसका काम क्या है? अगर हमें कहीं बैठना है और वहाँ कोई जीवाणु हमें नज़र आता है तो हम क्या करते हैं? ये है प्रमार्जन करना, ये है प्रतिलेखन करना, ये है उस स्थान को पहले जीवाणु रहित बना करके फिर बैठना। तो ये जो तरीके हैं, ये सजगता के तरीके, ये अहिंसा के पालन के लिए भी है, ये आध्यात्मिक अभ्यास के लिए भी है। बात समाप्त करूं उससे पहले एक छोटी सी चार लाइन की कहानी सब लोग हमेशा जिंदगी भर याद रखिएगा, जो मैं भी याद रखता हूं ये कहानी। और कहानी केवल इतनी है कि एक बार भगवान बैठे थे तो बैठे बैठे ही उन्होंने एक मच्छर आया या मक्खी आई और उसने आकर के काटा और वो उड़ गई। तो भगवान को जैसे उसकी तड़फ लगी, उन्होंने झट से हाथ ऊपर किया, तो ऊपर किया ताकि वो उड़ जाए। बगल में शिष्य बैठा था, उसने कहा भगवान वो तो पहले ही उड़ गई। दो मिनट के बाद में भगवान ने हाथ लिया और बहुत धीरे आहिस्ते से यूं किया, तो बोले भगवान वो मक्खी तो कभी की उड़ उड़ा गई, अब उसके उड़ के भी वो पता नहीं कहाँ चलेगी और अब आप धीरे से यूं कर रहे हैं। बोले भाई पहले जब मैंने मक्खी उड़ाने के लिए जो झपट्टा मारा था वो बेहोशी में उठा हुआ हाथ था, और जब मुझे एहसास हुआ कि मेरे से वो गलती हुई तो मैंने हाथ ऊपर किया, अब हौले से उसको हटाने का बोध रखा। भाई मक्खी को उड़ाना भी एक आध्यात्मिक साधना बन सकती है, मक्खी को और मच्छर को उड़ाना भी एक आध्यात्मिक अभ्यास बन सकता है, बशर्ते अगर हम उसे सजगता से उड़ाएं तो। तो कुल मिलाकर व्यक्ति के सुखी जीवन का आधार हुआ सहजता, व्यक्ति के मधुर संबंधों का आधार बना, शांति का आधार बना सकारात्मकता, और व्यक्ति की जीवनचर्या को आध्यात्मिक बनाने का चरण, निष्पाप बनाने का चरण हुआ सजगता। ये तीन रत्न हैं। इन तीनों रत्नों को अपनी आंखों में बसाएं, अपने दिमाग में बसाएं, अपने दिल में बसाएं। ये वो तीन रत्न हैं जो हमें भीतर से सौम्य, निर्मल, मंगलमय और आत्मप्रिय बनने में हमारे लिए मदद करेंगे। अपनी ओर से सहज में आज इतना ही ग्रहण करने का अनुरोध है। पर सजगता पर जब आज बोला है, चलो वापस दो पंक्तियां गुनगुना लेते हैं। उठ जाग मुसाफिर भोर भई, अब रैन कहाँ जो सोवत है, जो सोवत है सो खोवत है, जो जागत है सो पावत है। उठ जाग मुसाफिर भोर भई, अब रैन कहाँ जो सोवत है, अब रैन कहाँ जो सोवत है।